नमस्कार छात्रों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों अभी जो है आरआरबी एनटीपीसी ट्वेल्थ लेवल का वैकेंसी का जो है नोटिफिकेशन आ चुका है। तो चलिए इस वैकेंसी के बारे में पूरा जानकारी, संपूर्ण जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। वीडियो को एकदम शुरू से लेके अंत तक देखना है। एज लिमिट क्या होगी आपका, सैलरी क्या होगा, मेडिकल टेस्ट क्या होगा, पूरा संपूर्ण जानकारी, किस जोन में कितना सीट है, सबसे कम कहाँ पे सीट है, ज़्यादा कहाँ पे सीट है, किसका कट ऑफ कम जाता है, यानी कि पूरा इस वीडियो के बाद आपको कहीं भी वीडियो देखने का जरूरत नहीं है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये जो वैकेंसी है दोस्तों, ये जो वैकेंसी है आपको हम बता दें, ये आपका ट्वेल्थ पास, ये जो वैकेंसी है ये आपका ट्वेल्थ पास, ठीक है। इससे पहले हम एक वीडियो आपको बनाया है जो ग्रेजुएशन लेवल पे एनटीपीसी का वैकेंसी आया था, अभी जो है यह वीडियो आपका ट्वेल्थ लेवल पर है। हाँ देखिए, सबसे पहले तो आपको हम ये बता दें कि इसका जो है रजिस्ट्रेशन होना स्टार्ट होगा, ठीक है। रजिस्ट्रेशन होना स्टार्ट कब से होगा? देखिए आपका फॉर्म जो है रजिस्ट्रेशन होना स्टार्ट होगा इक्कीस नौ दो हजार चौबीस से स्टार्ट होगा। और आपका जो है लास्ट डेट यानी क्लोज डेट कब होगा, तो आपका जो है क्लोज डेट आपका 21-22 तारीख के बाद जो है आपका क्लोज डेट हो जाएगा। हाँ याद रखिएगा, इसमें जो है आपका पेमेंट लेगा इक्कीस तारीख को, आपका जो है 20 तारीख तक जो है फॉर्म भराएगा, यानी कि आपको 20 तारीख तक अपना फॉर्म भर लेना है। अब हम बात करते हैं आगे, और यहाँ पे देखिए आपको एक करेक्शन का भी डेट दिया हुआ है, तेईस से लेके एक, तेईस से लेके एक ग्यारहवां महीना तक दिया हुआ है, ठीक है। यानी कि ये तो आपका हो गया फॉर्म का, इससे फिल करना है, कब करना है, करेक्शन डेट क्या होगा। अब चलते हैं हम नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट पेज में देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है कि आपका इसमें जो है आपका ट्वेल्थ लेवल का वैकेंसी है, ठीक है। और इसमें जो है आपका चार पोस्ट दिया हुआ है, चार पोस्ट दिया हुआ है। चारों में जो है देखिए एनटीपीसी का एग्जाम है, ग्रेजुएशन लेवल पे भी जो आपका एग्जाम होने वाला उसमें भी आपका पहले सीबीटी वन होगा, फिर आपका सीबीटी टू होगा। तो इसमें कौन कौन सा चार पोस्ट है, देखिए इसमें सबसे पहला पोस्ट है टिकट क्लर्क, ठीक है, और दूसरा है क्लर्क कॉमर्स टाइपिस्ट, और जूनियर क्लर्क है, और उसके बाद ट्रेनर क्लर्क है। देखिए इसमें जो है आपका अगर बात पूछा जाए, इसमें जो है ये टिकट क्लर्क जो है ये लेवल थ्री का वैकेंसी है, बाकी जो है आपका लेवल टू का वैकेंसी है। टिकट क्लर्क में जो है आपका जो वेतन रहने वाला है वो आपका इक्कीस हजार सात सौ है, लेकिन यह जो वैकेंसी आपको जो है करीब करीब लगभग में पैंतालीस से पचास हजार के आसपास चल जाएगा। और बात करें हम ये ये तीनों वैकेंसी के, तो इसका जो है लगभग में आपका पैंतीस हजार के आसपास रहने वाला है वेतन। अब हम बात करते हैं एज। देखिए एज जो है आपका दोस्तों 18 से लेके 23 साल, 18 से लेके 23 साल के बीच आपका एज रहना चाहिए और क्वालिफिकेशन आपका ट्वेल्थ पास होनी चाहिए। ये हो गया। अगर आप हम टोटल पोस्ट की बात करें दोस्तों, तो टोटल जो पोस्ट है आपका चौंतीस सौ टोटल पोस्ट कितना है तो चौंतीस सौ पैंतालीस पोस्ट है, जिसमें आपको जो है टिकट क्लर्क का जो पोस्ट है दो हज़ार बाईस, उसके बाद अगर अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट का जो है तीन सौ छत्तीस, उसके बाद जूनियर क्लर्क का जो है आपका नौ सौ नब्बे, सॉरी तीन सौ इकसठ, और ट्रेनर्स क्लर्क का जो है आपका बहत्तर पोस्ट दिया हुआ है। देखिए यह जो है पोस्ट आपका ट्वेल्थ लेवल पे है, लेकिन अगर आप ग्रेजुएशन भी किए हुए हैं तो इस फॉर्म को आप भर सकते हैं, ठीक है। इसके आगे यहाँ पे इसमें आपको कुछ नहीं दिया हुआ। अब चलते हैं फिर नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट पेज में आपको यहाँ पे देखिए दोस्तों एक चीज आपको दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पे आपको क्या होगा कि सबसे पहले सीबीटी वन होगा। सीबीटी वन जो होगा आपको दोस्तों उसमें जो है आपका पंद्रह गुना रिजल्ट होगा। सीबीटी वन के लिए आपको जो है पंद्रह गुना, सीबीटी वन में जो है आपका पंद्रह गुना रिजल्ट होगा। और सीबीटी टू, ये आपका सीबीटी वन है और सीबीटी टू में जो है आठ गुना रिजल्ट देखने को इस बार मिलेगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं निगेटिव मार्किंग का। तो निगेटिव मार्किंग जो है वन बाई थर्ड, यानी कि एक बट्टे थर्ड का जो है आपका निगेटिव मार्किंग है। अब हम बात करते हैं आगे, आगे आपका क्या है, तो अगला पेज पे हम चलते हैं और अगला पेज में आपको ये दिया हुआ है एज लिमिट से। देखिए एज लिमिट आपका बहुत बड़ा एक मुद्दा हो जाता है, ठीक है। तो आपको क्या किया है कि Railway ने मतलब कुछ एज में जो है प्रीफरेंस किए हैं, और प्रीफरेंस क्या किए हैं देखिए यहाँ पे डायरेक्ट दिया हुआ है कि अगर आप ओबीसी नॉन क्रिमिनल में हैं तो आपका तीन साल का छूट मिलने वाला है। यदि आप एससी एसटी से हैं तो पांच साल का छूट मिलने वाला है। और अदर कैंडिडेट्स के लिए जो है आपका U R E B W S में है तो तीन साल, ई डब्ल्यू एस में अगर होंगे तो आपका जो है वेतन मतलब आपका जो प्रति व्यक्ति आय जो होना चाहिए वो पचास हजार से कम होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, देखिए यहाँ यू आर और डब्ल्यू एस इसके मतलब कि एक दो उन्नीस सौ बिरानवे से लेके इसके बीच में आपका जो है जन्म होना चाहिए, ठीक है। तो आप फॉर्म भर सकते हैं। और ओबीएस नॉन क्रिमिनल के लिए इसके बीच में होना चाहिए और एस सी एस टी के बीच में इतना डिफरेंस रहेगा तो आप फॉर्म भर सकते हैं। इस पेज में बस इतना ही है, बाकी हम चलते हैं फिर नेक्स्ट पेज की तरफ। और नेक्स्ट पेज में आपको दिया हुआ है, नेक्स्ट पेज में आपको दिया हुआ है, इसमें आपको क्या क्या दिया हुआ है, हाँ इसमें जो है फॉर्म फी के बारे में दिया हुआ है आपका, मतलब कि फॉर्म जब भरिएगा तो आपका कितना पेमेंट लगेगा उसके बारे में इस पेज पर दिया हुआ है। तो देखिए आपका जो पेमेंट इस बार रहने वाला है दोस्तों वो आपका जो होगा पाँच सौ रुपया। लेकिन एक चीज आपको गौर रखना होगा, इस फॉर्म का फी जो है यदि आप ऑनलाइन करते हैं तो पाँच सौ रुपया लगता है, लेकिन यदि आप जो है देखिए for all candidate except to consider C L one पाँच सौ रुपया देगा, लेकिन जो है अमाउंट आपका चार सौ रिफंड कर देगा सीबीटी वन जब एग्जाम आपका हो जाएगा। यदि आप एग्जाम में बैठते हैं तो आपका जो है चार सौ रुपया रिटर्न कर देगा Railway, ठीक है। ये भी एक बहुत अहम बात है। अब हम बात करते हैं लड़कियों के लिए और एस सी एस टी के लिए, तो आपका जो है आपका अढ़ाई सौ रुपया लगेगा। एस सी एस टी और लड़की का ओल्ड कैटेगरी के लिए आपका जो है अढ़ाई सौ रुपया लगेगा, जिसमें जो है आपका अढ़ाई सौ का अढ़ाई सौ रुपया जो है आपका पूरा जो है रिफंड हो जाएगा। यदि आप फर्स्ट पेपर में यानी कि सीबीटी वन में अगर यदि आप बैठते हैं एग्जाम देते हैं तो आपका जो है अढ़ाई सौ रुपया रिटर्न हो जाएगा। अब चलते हैं हम नेक्स्ट नेक्स्ट पेज पर, और नेक्स्ट पेज में आपका दिया हुआ है यहाँ पे सिलेबस। देखिए एनटीपीसी का सिलेबस क्या है, तो आप यदि आप ग्रेजुएशन लेवल का भरते हैं तो भी और एनटीपीसी का जो है आप ट्वेल्थ लेवल का भी भरते तो भी, दोनों का जो है ना लगभग में यदि आप क्वेश्चन की बात कीजिएगा तो सिलेबस की बात कीजिएगा समान है, लेकिन आपका जो है ये ट्वेल्थ लेवल का वैकेंसी है, इसमें जो प्रश्न का लेवल यानी क्वेश्चन का जो लेवल रहने वाला है इसमें दोस्तों ट्वेल्थ लेवल पर रहेगा। लेकिन अगर ग्रेजुएशन लेवल पे चलते हैं तो उसमें क्या होगा कि आपको ऑनर्स लेवल पे रहेगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं सिलेबस। देखिए इसमें जो है आपका एग्जाम आपका 60 मिनट का लिया जाएगा सीबीटी वन में। सीबीटी वन में आपका एग्जाम 60 मिनट का लिया जाएगा, जिसमें आपको 40 40 प्रश्न जनरल अवेयरनेस मिलेंगे, 30 प्रश्न आपको मैथ से देखने को मिलेगा और 30 प्रश्न आपको रीजनिंग से देखने। और टोटल क्वेश्चन की बात किया जाए तो दोस्तों 100 प्रश्न आपको मिलेगा। देखिए 100 क्वेश्चन आपको मिलेगा, जिसमें से आपको 60 क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग है और 40 प्रश्न में है आपको जनरल अवेयरनेस। यानी कि आप ये दिमाग में रखना होगा कि यदि आपको रिजल्ट लेना है, यदि आपको रिजल्ट चाहिए तो आपको मैथ और रीजनिंग को बेहतर ढंग से पढ़ना होगा और मैथ और रीजनिंग को मजबूत बनाना होगा, मैथ और रीजनिंग पे अपना पकड़ बनाना होगा, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे नेक्स्ट पेज पर। तो नेक्स्ट पेज में आपका दिया हुआ है यहाँ पे आपका सीबीटी टू। देखिए यहाँ पे सीबीटी टू टेस्ट के लिए दिया हुआ है आपका सिलेबस। देखिए इसमें भी है जो आपका थोड़ा सा बदलाव किया गया सीबीटी वन और सीबीटी टू में थोड़ा सा बदलाव। देखिए टाइम तो आपका 90 मिनट ही रहेगा और आपका जनरल अवेयरनेस में आपका क्या होता है कि 10 नंबर बढ़ जाता है। इसमें जो है जनरल अवेयरनेस 50 प्रश्न आएंगे, मैथ में 5 प्रश्न बढ़ जाता है और इसमें जो है 35 प्रश्न हो जाता है, और रीजनिंग में क्या होता है 35 प्रश्न हो जाता है। और टोटल क्वेश्चन की बात किया जाए सीबीटी टू में तो आपका एक सौ 20 प्रश्न होंगे, जिसमें से आपका 70 प्रश्न आपका सीबीटी टू में जो है आपका मैथ और रीजनिंग, यानी मैथ और रीजनिंग का कितना महत्व है दोस्तों आप खुद देख सकते हैं। अब हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं और नेक्स्ट पेज आपका ये रहा। तो ये आपका देखिए सिलेबस दिया हुआ है, जैसे आपका मैथ यहाँ पे दिया हुआ है, मैथ से क्या क्या आपका कौन कौन से चैप्टर से क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहाँ पे आपका रीजनिंग दिया हुआ है, रीजनिंग में क्या क्या पूछेगा आपको ये दिया हुआ है। जनरल अवेयरनेस में ये आपका पूरा दिया हुआ है सिलेबस, ठीक है। तो सिलेबस के लिए हम एक शॉर्ट वीडियो आपको हम नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बात करने वाले हैं। अब हम चलते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे चलते हैं सीबीटी वन में तो आपका कॉमन ऑल पोस्ट रहेगा, लेकिन सीबीटी टू का बात कीजिएगा, यदि आप ये तीन वैकेंसी में ये दो वैकेंसी भरते हैं, यदि ये दो वैकेंसी भरते हैं तो इसमें क्या होता है कि आपका सीबीटी टू में आसान हो जाता है। आसान इसलिए हो जाता है कि ये दोनों जो वैकेंसी है इसमें आपका क्या होगा, सीबीटी टू में आपका टाइपिंग रहने वाला है, ठीक है, और एक नंबर में टाइपिंग नहीं है और इसमें टाइपिंग नहीं है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पेज पर, और नेक्स्ट पेज में आपका दिया हुआ है यहाँ पे पोस्ट परमानेंटर। देखिए यहाँ पे जो है आपका लेवल थ्री का ये है, इसमें आपका ये पहले भी हम बताए हैं कि इक्कीस हजार सात सौ है, लेकिन इसका जो है लगभग में पैंतालीस हजार प्लस चल जाएगा वेतन, और ये उन्नीस हजार नौ सौ है, इसका लगभग में पैंतीस हजार प्लस चल जाएगा वेतन। अब हम बात करते हैं मेडिकल टेस्ट का। देखिए अगर या एनटीपीसी का ये मतलब वैकेंसी, एनटीपीसी का मेडिकल ना, बिल्कुल ना के बराबर होता है, ऐसा कुछ दिक्कत भी होगा तो आपको कोई परेशानी देखने को नहीं मिलेगा। अब हम बात करते हैं कि इसमें आपको कहाँ से पढ़ना होगा। तो दोस्तों हम जो है आपका फ्री में शाम के छः बजे के बाद जो हम अपना मतलब लाइव सेट लेके आते हैं फ्री में, आप उसका पीडीएफ जो हमारे Telegram channel Basant Bihar study पर ले सकते हैं। यदि आप उसका मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं फ्री में तो आप हमारा एप्लीकेशन basant bihar study को भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पे आप फ्री में अपना टेस्ट मार सकते हैं और उसका डिस्कशन जो आप हमारे YouTube channel Basant Bihar study पर देख सकते हैं। तो यह जानकारी आपको कैसा लगा है दोस्तों, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर जरूर करें। बाकी मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।